श्रीमाँ सारदादेवी के जीवन की कुछ घटनाओं का संकलन। प्रसन्न मामा की प्रथम पत्नी रामप्रिया देवी की दो लड़कियाँ, नलिनी और माकू अर्थात सुशीला, श्री माँ के साथ ही रहती थी। मातृहीना, ससुराल से परित्यक्ता, ये दोनों बहनें श्री माँ के विशेष स्नेह की पात्र थीं। इनमें नलिनी में पाक साफ रहने की सनक थी और पगली मामी सुरबाला के साथ उनका था सांप नेवले का सा संबंध। किंतु इन सबको लेकर श्री माँ शांत भाव से परिवार चलाती। किस प्रकार इन सबको मना बुझाकर चलती, इस बारे में स्वयं उन्होंने कहा है। चाहे जो कर लो, सभी को थोड़ा सा मान देकर उनका परामर्श सुनना ही पड़ता है। थोड़ी सी दूरी से हर तरफ दूर दूर तक नजर रखनी पड़ती है, ताकि अधिक कुछ खराब न हो। मैं यह जो राधु के घर में भेंट भेजूँगी, वह नलिनी से परामर्श कर। उसमें और छोटी बहू में सांप नेवले का संबंध है। न यह उसका भला देख सकती है, न वह इसकी छाया तक के पास आना चाहती है। किंतु मैं जब नलिनी को अभिभावक बनाकर उसका परामर्श मांगती हूँ और कहती हूँ, देख नलिनी, सब देख सुनकर बता तेरी पसंद क्या है, तब वस्तुओं की जो सूची मैं उसे देती हूँ तो उस पर वह कहती है, उसमें कैसे होगा बुआ, वे जैसा भी व्यवहार करें, किंतु तुम्हारी तो एक मर्यादा है। तुम इतनी छोटी नजर क्यों दिखाओगी बुआ, तुम अपने हिसाब से करती जाओ। यहाँ कहकर वह सूची बढ़ा देती है। मैं मन ही मन हंसती। उसको इतना सा बताए बिना यदि मैं भेंट भेज दूं तो इसी बात पर दोनों में कुरुक्षेत्र छिड़ जाए। देखो, सभी को कुछ कुछ अधिकार देकर स्वयं कुछ नीचा होकर चलना पड़ता है। इन उद्यमी लड़कियों को लेकर हवा का रुख समझकर कितनी सावधानी से चलती हूँ, फिर भी इनमें बीच बीच में छिड़ जाती है। यही इनका स्वभाव है। क्या करूं बताओ? सोचती हूँ उनकी गृहस्थी वह देख रहे हैं।